नमस्कार, स्वागत है आप सबका naarad tv पर। दोस्तों, किशोर दा के ऊपर जो हमारी पिछली वीडियोस I थी उस पर आप लोगों का काफी प्यार मिल रहा है। आप लोगों ने ये रिक्वेस्ट किया कि किशोर दा के ऊपर और वीडियोस बनाई जाएं। आप लोगों के ही कहने पर आज हम फिर से लेकर आए हैं किशोर दा के ऊपर एक और स्पेशल वीडियो। जैसा कि आप लोगों को थंबनेल और टाइटल से पता चल गया होगा कि आज की बात होने वाली है yodeling पर। yodeling के टॉपिक पर जब हमने वीडियो बनाई तो टोटल ड्यूरेशन पैंतालीस मिनट का हो गया, इसलिए हम इस टॉपिक को तीन पार्ट्स में अपलोड करेंगे। ये उसका पहला पार्ट है। इस पार्ट में हम जानेंगे yodeling का इतिहास, बॉलीवुड में yodeling का प्रादुर्भाव, kishore kumar ने yodeling के ऊपर कौन कौन से नए प्रयोग किए, ये सारी जानकारी आपको देंगे sameer memon साहब। साथ ही साथ हम लोग समीर सर और उनकी पत्नी से kishore kumar के yodeling के ऊपर कुछ गाने भी सुनेंगे।
देखिए, yodeling एक अंग्रेजी शब्द है और जर्मनी भाषा में इसे जॉडलिंग कहते हैं।
अच्छा,
अब ये जॉडलिंग या yodeling या यूडलिंग ये कहां से ली गई?
बताइए जरा।
ये जो था टार्जन की कोई फिल्म देखी आपने?
याद आया, इस आवाज पे टार्ज़न याद आया।
टार्जन याद आया ना? इसी से yodeling ली गई,
क्या बात कर रहे हो? <laughs> इंटरेस्टिंग।
इसी से yodeling.
हंसने आ रहा है लेकिन yodeling यहां से आई दोस्तों।
अब अठारह सौ तीस में
अठारह सौ तीस, my God, तब तो मैं पैदा क्या, मेरे बाप दादा भी पैदा नहीं हुए थे, दादाजी के दादाजी।
जी जी अठारह सौ तीस में ये मतलब उस वक्त के जो चरवाहे थे,
राइट। अच्छा, जो गाय चराते हैं।
गाय भैंस बकरी चराने वाले, ये लोग जब जंगल में इनकी बकरियां बड़ी दूर चली जाती थी तो इस तरह की ये आवाज निकाल के ये बकरियों को, भेड़ों को वापस बुलाते थे।
हाँ हाँ, मेरे ख्याल से और जगह करते हैं तो यहाँ भी भेड़ बकरी आ जाती है।
हाँ <laughs> ठीक बोले आप। तो सन अठारह सौ तीस के दशक में यूरोप, स्विट्जरलैंड, ऑस्ट्रिया, दक्षिण जर्मनी में कुछ लोक गीत गायकों ने इस टार्जन की आवाज को सुरों में ढाल दिया।
हाँ हाँ, वाह।
उस वक्त इसे yodeling नहीं कहा जाता था जी।
अच्छा, तो क्या कहा जाता है?
उस वक्त जब yodeling का नाम देने वाला कौन था यह भी मैं उस पर भी आ रहा हूं। तो उस वक्त के लोक गायकों ने इसे समारोहों में, संगीत समारोहों में गाना शुरू किया।
हाँ, अच्छा,
और फिर सन उन्नीस सौ अट्ठाईस के दशक में अफ्रीकी और अमेरिकी संगीत शैली में दोनों शैलियों को मिक्स किया गया।
ओके,
पारंपरिक लोक संगीत जो उनका होता था विपिन साहब जी जब उस पे इसको पहली बार प्रयोग किया जिमी रॉजर्स ने
कंट्री म्यूजिक जिसको बोला जाता है। जी हाँ। ओ, जिमी रॉजर्स, ओके।
जी। ये सबसे पहले यॉडलर थे।
ओ,
विश्व के सबसे पहले यॉडलर यही थे।
अच्छा।
इनका ब्लू यॉडल नाम का रिकॉर्ड पहली बार ये इनका दर्ज हुआ था।
अच्छा।
और इसमें जीन ऑट्री और रॉय रॉजर्स नाम के दो फिल्मी सितारे भी उन्नीस सौ तीस के दशक में जब ध्वनि फिल्में आई, उन्नीस सौ तीस में दो तीन ध्वनि ध्वनि फिल्मों का प्रादुर्भाव जब आया तो
sameer memon जी, एक बात तो जरूर बताना चाहूंगा कि आपने काफी रिसर्च किया है।
रिसर्च तो की सर मैंने, जी जी आपका बिल्कुल मैं मानता हूं इस बात।
हाँ हाँ हाँ, ओके।
तो जीन ऑट्री और रॉय रॉजर्स नाम के दो फिल्मी सितारे भी थे जो अच्छे यॉडलर के हिसाब से इन्होंने जिमी रॉजर्स को ही कॉपी की।
अच्छा। ओ ओके ओके।
इन्होंने जिमी रॉजर्स को कॉपी की और जिमी रॉजर्स ने जो yodeling की थी उसका नाम जिमी रॉजर्स ने दिया था अल्पाइन yodeling.
Alpine yodeling, ओ हो, क्या बात है।
जी, ये नाम था अल्पाइन yodeling.
ओके।
और उसके बाद जिमी रॉजर्स की अल्पाइन yodeling सन उन्नीस सौ तैंतीस तक आई और ब्लू यॉडल के नाम से इनकी yodeling का रिकॉर्ड सत्रह अंकों तक जारी किया गया।
ओ आई
जर्मनी से, अमेरिका से इनके रिकॉर्ड जारी होते हैं।
ओके।
और उसके बाद उन्नीस सौ पैंतीस छत्तीस के दशक में वेंडा जैक्सन नाम की एक महिला यॉडलर ने, जी
अच्छा, वेंडा जैक्सन, ये कोई इससे फैमिलियर लगते हैं, जैनेट जैक्सन और माइकल जैक्सन की फैमिली, ऐसा नहीं है।
नहीं उन्नीस सौ पैंतीस में माइकल जैक्सन नहीं थे।
ओके ओके, ओ ओके ओके ओके।
तो ये वेंडा जैक्सन जो थी ये उन्नीस सौ पचास के दशक तक एक महिला यॉडलर के रूप में प्रख्यात हुई,
महिला, ये शायद नई बात है हमारे दर्शकों के लिए, बहुत ही नई बात है।
फीमेल yodeling करने वाली, बहुत बड़ी नई बात है ये।
जी हाँ।
और ये जो थी इसने अल्पाइन yodeling के साथ काउबॉय yodeling या काउबॉय यॉडल उसको इसने ज्वाइंट किया।
अच्छा,
अब अल, अल्पाइन yodeling और काउबॉय यॉडल
जैसे आज के जमाने में लोग मैसअप कहते हैं, वैसे उस टाइम पे मैसअप।
जी इन्होंने किया।
ओ ओके ओके।
और तब जब उन्नीस सौ पचास के दशक में ये बहुत फेमस हो गई थी तो kishore kumar जो थे वो उन्नीस सौ अड़तालीस में आए थे फिल्म इंडस्ट्री में।
हाँ हाँ।
पहला गाना उनका खेमचंद प्रकाश जी ने रिकॉर्ड किया था फिल्म जिद्दी के लिए, देवानंद साहब के लिए
ओ देवानंद साहब का पहला पहला गाना उन्होंने देवानंद जी के लिए गाया।
पहला गाना। और देवानंद साहब का ही पहली फिल्म थी जिद्दी,
ओ हो हो, यानी दोनों को।
दोनों के लिए पहली एंट्री।
ओ ओके, पहले एंट्री।
तो देव साहब उस वक्त पे ये था, मरने की दुआएं क्यों मांगू, जीने की तमन्ना कौन करे कौन करे, सहगल साहब जैसे ही इन्होंने गाया था, ठीक है।
हाँ हाँ, उस टाइम पे मेरे ख्याल से सब सहगल साहब से प्रभावित थे।
लेकिन लेकिन तब से वेंडा जैक्सन की काउबॉय यॉडल और जिमी रॉजर्स की अल्पाइन yodeling पे kishore kumar साहब ने अपना ध्यान आकर्षण उनका जो हुआ था और ध्यान केंद्रित करना उन्होंने शुरू किया था उन्नीस सौ अड़तालीस के बाद से ही उन्होंने ध्यान केंद्रित शुरू किया जी।
ओके, नाइनटीन अड़तालीस से वो लगे पड़े थे।
और इन्होंने इस पर शायद, क्योंकि इनका जो था पहला गाना सन उन्नीस सौ पचपन में आया था और उन्नीस सौ पचपन तक kishore kumar ने yodeling की प्रैक्टिस तो की होगी।
हाँ जरूर।
इससे पहले मैंने इतिहास देखा है, कोई गाना दूसरा था नहीं।
हाँ हाँ ओके,
अब जो मैं आपको बताता हूं कि yodeling की शाब्दिक परिभाषा क्या है।
हाँ बताइए।
इसमें yodeling दो तरीके से होती है। एक होता है कम पिच चेस्ट रजिस्टर, यानी आपकी चेस्ट वॉइस।
ओके,
आप इसे हिंदी भाषा में शास्त्रीय संगीत में आप इसे मंद सप्तक कह सकते हैं।
अच्छा, मंद सप्तक।
मंद सप्तक, ये सा रे ग म प ध नी नी सा, ये मंद सप्तक, ठीक है।
ओके ओके, हाँ
और चेस्ट वॉइस रजिस्टर मतलब चेस्ट वॉइस जो है ये आ गई आपकी मंद सप्तक, और इसके बाद high pitch head register, high pitch head register तार सप्तक, सा रे ग म प ध नी सा, हाँ सा रे ग म प ध नी सा, सा नी ध प म ध नी सा, ये हाई पिच, हाँ ये होता था हाई पिच हेड रजिस्टर।
हाँ, ओके okay, अच्छा, ऊंचा सुर, ऊंचा सुर, ओके। मेरे ख्याल से Kishore Kumar जी ने भी ऐसा ही गाया होगा। हाँ हाँ,
अब इन दोनों स्वरों के तेजी से बदलाव को, उतार चढ़ाव को ही yodeling कहते हैं।
ओह, मेरे ख्याल से ये पहली बार मैं सुन रहा हूँ।
मंद सप्तक, खरज सप्तक, रफी साहब ने तो खरज सप्तक में भी डाल दिया, वो एक कदम आगे थे।
और अच्छा, ओहो, ओके ओके, अच्छा,
हाँ, अब तो जिमी रॉजर्स और आपकी वेंडा जैक्सन, इन्होंने तो सिर्फ दो बताए थे ना।
जी हाँ हाँ, इन्होंने तीसरा इंट्रोड्यूस किया।
हाँ नहीं, किशोर दा ने तो बहुत सी चीजें बताई थी।
ओके,
वो मैं मैजिक ऑफ yodeling जब बनाऊंगा उसमें kishore kumar ने, इनके तो दो ही प्रकार थे, kishore kumar ने पांच प्रकार और जोड़ दिए थे उसमें।
क्या बात कर रहे हैं, यानी इतना रिसर्च किया और इतनी मेहनत की कि इतने पांच yodeling की मानना पड़ेगा।
जी जी, पांच तरह की yodeling उन्होंने बताई।
जी
मैं एक सब्जेक्ट ही अपन आपस में बैठ के जब उस पर बात करेंगे तो मैजिक ऑफ yodeling ये शीर्षक मैं पहले ही बता रहा हूं अपने दर्शकों को।
बात करेंगे, जी हाँ,
तो ये उस वक्त इन्होंने हाई पिच हेड रजिस्टर और कम पिच चेस्ट रजिस्टर, मंद सप्तक तार सप्तक के सुरों के तेजी से बदलाव को yodeling कहते हैं।
ऊंचे सुर का हेड रजिस्टर, ओके, मंद सप्तक yodeling कहता है, जी हाँ हाँ,
किशोर दा ने उन्नीस सौ पचपन में सबसे पहला गाना इन्होंने गाया।
अच्छा,
उन्नीस सौ पचपन में किशोर दा ने सबसे पहला सफल प्रयोग किया था।
हाँ,
उन्नीस सौ पचपन में जयदेव साहब की फिल्म आई थी, फिल्म का नाम था जोरू का भाई।
मेरे ख्याल से भी लोगों को नहीं मालूम होगा, ये कोई बिल्कुल नई बात है।
जयदेव साहब का पहला गीत था ये,
ओके, गाने के बोल क्या थे?
काली काली तारों वाली रात जवां है आजा।
काली काली तारों वाली रात है, आजा राजवा है, तू मेरी जान है, वो कहाँ है वो मिला। और सन उन्नीस सौ पचपन में ही विपिन दा अपने ओपी नैयर साहब की फिल्म आई थी बाप रे बाप।
हाँ, ओ ओ ओ तो काफी चली थी और बहुत ही आज भी लोग देखते हैं।
हाँ हाँ जी, इसके भी दो गाने सुपर डुपर हिट हुए थे।
जी हाँ, बताइए। अच्छा,
एक था पिया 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 मेरा जिया पुकारे,
हाँ, वो तो काफी फेमस है, आज भी लोग ऑर्केस्ट्रा में गाते हैं।
आज भी गाते।
पिया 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 मेरा जिया पुकारे, हम भी चलेंगे सिया संग तुम्हारे, हम भी चलेंगे सिया संग तुम्हारे।
चोरी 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 काहे हमें पुकारे, तुम तो बसी हो गोरी मन में हमारे, तुम तो बसी हो गोरी मन में हमारे।
पिया पिया पिया।
दूसरा गीत था दाल कैसे गले जबकि जूता चले, दाल कैसे गले जबकि जूता चले, दाल कैसे गले जबकि जूता चले, ऐसी शादी से हम तो गवारे भले, ऐसी शादी से हम तो गवारे भले।
तो दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। अगले पार्ट में हम kishore kumar के yodeling से संबंधित कुछ और दिलचस्प बातें जानेंगे। साथ ही साथ हम ये भी जानेंगे कि kishore kumar के बाद बॉलीवुड में yodeling किसने की। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज इसे लाइक करें, शेयर करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो जल्दी से सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।